Hello everyone, welcome you all to Advait Education and you are watching JagrutisVocabShow. दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope आप सब मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कौन से कौन से इंटरेस्टिंग वोकैबुलरीज आज हम देखेंगे। तो चलिए let's start. आज का फर्स्ट वर्ड है इग्नाइट। इग्नाइट वर्ब की तरह यूज किया जाता है, ठीक है। किस तरीके से यूज करेंगे हम? वर्ब की तरह यूज करेंगे, जिसका मतलब होता है आग लगना, है ना। उसका मतलब क्या होता है? आग लगना। जैसा आप इस इमेज से समझ सकते हैं, एक सोफे में आग लग गई है, यानी क्या हो गया, सोफा अब इग्नाइट हो गया है, है ना, जिसको हम अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, कैच फायर। ठीक है, समझ आया? आग लगने को हम अंग्रेजी में बोलेंगे कैच फायर या फिर इग्नाइट। ठीक है, इसका सिनोनिम देखते हैं। इसका सिनोनिम है कैच। कैच का भी सेम मतलब होता है पकड़ना, है ना। हिंदी में क्या लिखा है? पकड़ना। तो आग जब पकड़ती है तो हम उसे अंग्रेजी में बोलते हैं कैच फायर, आग पकड़ ली है। ठीक है, इसका एंटोनिम देखते हैं। इसका एंटोनिम है एक्सटिंग्विश। एक्सटिंग्विश का मतलब होता है बुझाना। एक्सटिंग्विश का मतलब क्या होता है? बुझाना। जैसे आपने कई बार देखा होगा एक इक्विपमेंट है जिसको हम बोलते हैं फायर एक्सटिंग्विशर। तो वो क्या है? फायर एक्सटिंग्विशर फायर को बुझाने के काम आता है, फायर को एक्सटिंग्विश करने के काम आता है। तो एक्सटिंग्विश का मतलब क्या हुआ? बुझाना। ठीक है, समझ आया? बढ़ते हैं सेंटेंस की तरफ। सेंटेंस क्या बोल रहा है? Furniture can give off. Furniture क्या होते हैं? जो हमारे घर में जो चीजें होती है, सोफा हो गया, डाइनिंग टेबल हो गया, ये सारे क्या है? फर्नीचर्स में आते हैं। तो furnitures can give off, give off का मतलब होता है बाहर निकालना। गिव ऑफ का मतलब क्या होता है? बाहर निकालना। तो पढ़ते हैं, furniture can give off, furniture से बाहर निकल सकता है क्या? Lethal fumes. लेथल फ्यूम्स मतलब जानलेवा धुआं। लेथल फ्यूम्स का मतलब क्या होता है? जानलेवा धुआं। तो furniture can give off, furniture से बाहर निकल सकता है लेथल फ्यूम्स यानी जानलेवा धुआं जब उसे जलाया जाता है तो, when it ignites. अगर आग पकड़ ली है, अगर आग इग्नाइट हो चुकी है तो लेथल फ्यूम्स निकल सकता है, यानी कि जानलेवा धुआं निकल सकता है। तो आपको वर्ड के साथ साथ ये सारे वर्ड्स को भी समझना है, है ना। सिर्फ इग्नाइट को ही ध्यान में नहीं रखना है, ये सारे वर्ड्स को भी याद रखना है। जैसे कि लेथल का मतलब होता है जानलेवा, फ्यूम्स का मतलब होता है धुआं। तो ये सारे शब्दों को भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, समझ आया? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नेक्स्ट वर्ड है इनइक्विटी। इनइक्विटी नाउन की तरह यूज किया जाता है, ठीक है, संज्ञा की तरह हम इनइक्विटी को यूज करेंगे, जिसका मतलब होता है अन्याय होना, है ना, या फिर आप अंग्रेजी में बोल सकते हो अनफेयरनेस होना, किसी के साथ अन्याय हो जाना, किसी के साथ अनफेयरनेस हो जाना, है ना, उसके लिए हम इनइक्विटी वर्ड यूज करेंगे। इसका सिनोनिम है पार्टिसनशिप। पार्टिसनशिप का भी सेम मतलब होता है पक्षपात करना, भेदभाव करना, है ना, उसके लिए हम पार्टिसनशिप जैसा वर्ड यूज करेंगे। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई गलत है, आपको पता है कि वो गलत है, फिर भी उसी का साइड लेना, उसको हम हिंदी में पक्षपात बोलते हैं, और English में आप पार्टिसनशिप भी बोल सकते हो या फिर अनफेयरनेस भी बोल सकते हो।
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं एंटोनिम की तरफ, जो कि है फेयरनेस। फेयरनेस का मतलब होता है न्याय करना, है ना, जिसके साथ गलत हुआ है उसे न्याय मिलना, उसके लिए हम फेयरनेस वर्ड यूज करेंगे। ठीक है, एक तो अन्याय होता है, जिसके साथ अन्याय हो जाता है, अनफेयरनेस हो जाता है, तो उसका ऑपोजिट क्या होगा? अन्याय। जिसके साथ फेयरनेस होता है, जो गलत होता है उसे ही सजा मिलती है, है ना, तो उसे हम इस तरीके से यूज करेंगे। क्लियर? सेंटेंस क्या बोल रहे हैं? पॉलिसीज एम्ड, पॉलिसीज जो बनाई जाती है वो किस एम से बनाई जाती है? एम का मतलब होता है उद्देश्य से बनाई जाती है। पॉलिसीज एम्ड एट रिड्रेसिंग, यानी पॉलिसीज उस उद्देश्य से बनाई जाती है रिड्रेसिंग करने के लिए, यानी निवारण करने के लिए। क्या? रेशियल इनिक्विटी, यानी जातीय भेदभाव का निवारण करने के लिए पॉलिसीज बनाई जाती है। जैसे आपने सुना होगा कि पहले जमाने में काले गोरे को बहुत भेदभाव किया जाता था, है ना, या फिर ऊंची जात नीची जात का बहुत भेदभाव होता था, है ना। तो पॉलिसीज इसीलिए बनाई जा रही है कि भेदभाव मत करो, इनिक्विटी मत करो, है ना। तो हम इनिक्विटी को इस तरीके से सेंटेंस में यूज करेंगे। क्लियर हो? इनिक्विटी का मतलब अनफेयरनेस होना, भेदभाव करना, पक्षपात करना, ठीक है, तो उसके लिए हम इनिक्विटी वर्ड यूज कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नेक्स्ट वर्ड है नॉशियस। क्या लिखा है? नॉशियस, जो कि एडजेक्टिव की तरह यूज किया जाता है। ठीक है, किस तरीके से यूज करेंगे? एडजेक्टिव की तरह यूज करेंगे, जिसका हिंदी में मतलब होता है वमनजनक, या फिर आप अंग्रेजी में बोल सकते हो सिकनिंग। साधारण भाषा में अगर मैं बताऊं तो आप इस तरीके से बोल सकते हो, जो चीज घिनौनी होती है या फिर जिस चीज से आपको घृणा आती है, घिन आती है, उसके लिए हम नॉशियस वर्ड यूज करेंगे। ठीक है, जिसको हम अंग्रेजी में सिकनिंग भी बोलते हैं। क्लियर हुआ? चलिए इसका सिनोनिम क्या है? नॉसेटिंग। नॉसेटिंग का भी सेम मतलब होता है, जैसे हिंदी में लिखा है या वमनजनक, थोड़ी सी हार्ड हिंदी हो गई है, लेकिन अगर साधारण भाषा में अगर समझे तो जिस चीज से आपको घृणा आती है, जिस चीज से आपको घिन आती है, उसके लिए हम नॉसेटिंग वर्ड यूज करेंगे, है ना। समझ आया नॉसेटिंग का मतलब? चलिए इसका एंटोनिम है चार्मिंग। चार्मिंग का मतलब होता है आकर्षक होना, अट्रैक्टिव होना, है ना, अच्छा लगना, उसके लिए हम चार्मिंग वर्ड यूज कर सकते हैं। क्लियर? सेंटेंस क्या बोल रहा है? सेंटेंस देखते हैं। The thought of stale food made her feel nauseous. अब इस इमेज से देखिए उसे बदबू आ रही है, यानी उसे घिन आ रही है। तो इस सेंटेंस में आप किस तरीके से समझेंगे? The thought of stale food, यानी बदबूदार खाने को सोचने भर से ही उसे क्या हो गया? नॉशियस हो गया, उसे घिन आ गई। तो स्टेल फूड का मतलब होता है बदबूदार खाना, या फिर आप बोल सकते हो बासी खाना। तो बासी खाने के बारे में सिर्फ सोचने भर से उसे क्या हो गया? नॉशियस हो गया, उसे घिन आ गई, है ना। तो नॉशियस का मतलब होता है घिन आना। ठीक है, समझ आया नॉशियस का मतलब? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नेक्स्ट वर्ड है अपहीवल। अपहीवल नाउन की तरह यूज किया जाता है, यानी संज्ञा की तरह हम अपहीवल को यूज करेंगे, जिसका मतलब होता है उथल पुथल मच जाना, या फिर आप अंग्रेजी में बोल सकते हो डिसरप्शन हो जाना। हर जगह उथल पुथल मच जाना, तहस नहस हो जाना, किसी भी चीज में उथल पुथल मच जाना, उसके लिए हम अपहीवल वर्ड यूज करेंगे।
क्लियर? इसका सिनोनिम देखते हैं। इसका सिनोनिम है अपसेट। अपसेट का भी सेम मतलब होता है परेशान हो जाना, है ना, एकदम घबरा जाना, सब चीज गड़बड़ कर देना, उसके लिए हम अपसेट वर्ड भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, इसका एंटोनिम है स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी का मतलब होता है स्थिरता होना, उथल पुथल नहीं मचना, सब चीज शांत रहना, स्थिर रहना, उसके लिए हम स्टेबिलिटी वर्ड यूज करेंगे एंटोनिम के लिए। क्लियर? सेंटेंस क्या बोल रहा है, सेंटेंस से समझ लेते हैं। Major upheavals have affected the financial market. Financial market में बहुत ज्यादा अपहीवल होता रहता है, अप्स एंड डाउन्स होते रहते हैं, है ना, उथल पुथल मची ही रहती है। अगर किसी चीज का प्राइस बहुत ज्यादा हो गया तो पूरे मार्केट में क्या हो जाएगा, अपहीवल हो जाएगा, ऊपर नीचे हो जाएगा, है ना, उथल पुथल मच जाएगा। तो उथल पुथल मचने के बोलने के लिए English में हम अपहीवल वर्ड यूज करेंगे। क्लियर हुआ? समझ आया अपहीवल का मतलब? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नेक्स्ट वर्ड है इंटेंडेड। इंटेंडेड एडजेक्टिव की तरह यूज किया जाता है। किस तरीके से यूज करेंगे? एडजेक्टिव की तरह यूज करेंगे, जिसका मतलब होता है कोई चीज जानबूझ कर करना, पता होते हुए कि ये चीज गलत है, ये चीज खराब है, तो भी वही काम करना, उसको हम इंटेंडेड वर्ड यूज करेंगे। ठीक है, समझ आया इंटेंडेड का मतलब? जैसे इंटेंशनल का भी सेम मतलब होता है, है ना, जैसे इंटेंशनली तुमने ये काम किया है, यानी तुमने जानबूझकर ये काम किया है, है ना, तो उसके लिए हम इंटेंडेड वर्ड भी यूज कर सकते हैं, या फिर आप डेलिबरेट वर्ड भी यूज कर सकते हो। डेलिबरेट का भी सेम मतलब होता है जानबूझकर करना। ठीक है, समझ आया? चलिए इसके सिनोनिम पे आते हैं। सिनोनिम है इंटेंशनल। जैसे मैंने अभी बताया, इंटेंशनल का भी सेम मतलब होता है जानबूझकर करना, है ना, उसके लिए हम इंटेंशनल वर्ड भी यूज कर सकते हैं सिनोनिम के लिए, या फिर आप डेलिबरेट वर्ड भी यूज कर सकते हैं। दोनों का मतलब होता है जानबूझकर कोई काम करना। क्लियर? इसका एंटोनिम है एक्सीडेंटल। एक्सीडेंटल का मतलब होता है आकस्मिक, या फिर आप बोल सकते हो कोई चीज जानबूझकर नहीं करना, गलती से हो जाना, है ना, उसके लिए हम एक्सीडेंटल वर्ड यूज करेंगे। जैसे आपने कई बार सुना होगा कि एक्सीडेंटली मेरे से ये चीज हो गई, यानी मैंने जानबूझ के नहीं किया, गलती से हो गया, है ना। तो एक्सीडेंटल का मतलब होता है कोई चीज जानबूझकर नहीं करना, है ना, गलती हो जाना, उसके लिए हम एक्सीडेंटल वर्ड यूज करेंगे, जिसको हम हिंदी में आकस्मिक भी बोलते हैं। क्लियर? सेंटेंस क्या बोल रहे हैं? सेंटेंस है द इंटेंडेड विक्टिम एस्केप्ड। जो विक्टिम था वो जानबूझकर, उसे पता है, वो भाग गया, एस्केप हो गया। क्या हो गया? भाग गया, है ना। तो इस तरीके से आप सेंटेंस में इसे यूज करेंगे। क्लियर हुआ? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नेक्स्ट वर्ड है इंड्योर। इंड्योर वर्ब की तरह यूज करेंगे। किस तरीके से यूज करेंगे? वर्ब की तरह यूज करेंगे, जिसका मतलब होता है सहन करना। क्या मतलब होता है? सहन करना, या फिर आप अंग्रेजी में बोल सकते हो सफर करना, है ना, कोई दुख को सहन करना, किसी के परेशानी को, अपनी परेशानी को सहन करना, उसके लिए हम इंड्योर वर्ड यूज कर सकते हैं। ठीक है, इसका सिनोनिम है टॉलरेट। टॉलरेट का भी सेम मतलब होता है सहन करना, बर्दाश्त करना, उसके लिए हम टॉलरेट वर्ड भी यूज कर सकते हैं।
ठीक है, समझ आया? इसका एंटोनिम एग्जैक्टली है नहीं, इसलिए मैंने यहाँ पे पुट नहीं किया है, इसलिए मैंने सिर्फ सिनोनिम ही रखा है। ठीक है, इसका एंटोनिम एग्जैक्टली है नहीं। ठीक है, तो सिनोनिम क्या टॉलरेट, इसका भी मतलब सेम होता है, सहना या फिर सहन करना, बर्दाश्त करना। क्लियर? सेंटेंस क्या बोल रहा है? It can be difficult to endure the emotional pain from a divorce. Divorce का मतलब क्या होता है? तलाक हो जाना। तो तलाक एक क्या है? एक इमोशनल पेन है, ये बहुत दुख भरी बात है, तो उसे एंड्योर करना, उसे सहन करना बहुत डिफिकल्ट है, बहुत मुश्किल है। तो वही चीज यहाँ पे लिखी है, इट कैन बी डिफिकल्ट, ये बहुत मुश्किल हो सकता है एंड्योर करना यानी सहन करना। क्या? The emotional pain from a divorce. अगर डिवोर्स हो जाता है तो उसे सहन करना बहुत डिफिकल्ट है, बहुत मुश्किल है। ठीक है, क्योंकि वो एक इमोशनल पेन है, एक दुख भरी बात है। ठीक है, तो इस तरीके से आप इंड्योर को सेंटेंस में यूज करेंगे। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नेक्स्ट वर्ड है ब्रूटैलिटी। ब्रूटैलिटी नाउन की तरह यूज किया जाता है, यानी संज्ञा की तरह हम ब्रूटैलिटी को यूज करेंगे, जिसका मतलब होता है क्रूरता दिखाना, है ना, क्रूर होना, दया नहीं करना। उसके लिए हम ब्रूटैलिटी वर्ड यूज कर सकते हैं, जिसको हम अंग्रेजी में सैवेजरी भी बोलते हैं। ठीक है, समझ आया? सैवेजरी का मतलब भी सेम होता है। इसके सिनोनिम पे आते हैं। इसका सिनोनिम है विक्शियसनेस। क्या लिखा है? विक्शियसनेस। विक्शियसनेस, विक्शियसनेस का भी सेम मतलब होता है क्रूरता दिखाना, है ना, किसी के लिए दया नहीं दिखाना, उसके लिए हम विक्शियसनेस जैसा वर्ड यूज करेंगे। क्लियर? सिनोनिम के लिए। चलिए बढ़ते हैं एंटोनिम की तरफ। इसका एंटोनिम है जेंटलनेस, जिसका मतलब होता है नम्रता दिखाना, सॉफ्ट होना, किसी के प्रति क्रूरता नहीं दिखाना, या फिर आप किसी के प्रति विक्शियसनेस नहीं दिखाना, है ना, उसके लिए हम जेंटलनेस वर्ड यूज करेंगे, या फिर आप हिंदी में बोल सकते हैं नम्रता दिखाना या फिर नम्र होना, सॉफ्ट होना। ठीक है, सेंटेंस क्या बोल रहा है? सेंटेंस बोल रहा है brutality against civilians should be condemned. यानी अगर ब्रूटैलिटी दिखाते हो आप सिविलियंस के प्रति, यानी नागरिकों के प्रति, सिविलियंस को हम नागरिक बोलते हैं, तो अगर आप क्रूरता दिखाते हो नागरिक के प्रति तो वो उसे माना नहीं जाएगा, उसे कंडेम किया जाएगा, उसे हम गलत मानेंगे कि ये गलत है, इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप ब्रूटैलिटी को सेंटेंस में यूज करेंगे। ठीक है, और सिविलियंस का मतलब होता है नागरिक होना। ठीक है, समझ आया? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नेक्स्ट वर्ड है कन्विक्ट। कन्विक्ट वर्ब की तरह यूज किया जाता है। ठीक है, किस तरीके से यूज करेंगे हम? वर्ब की तरह यूज करेंगे, जिसका मतलब होता है अपराधी घोषित कर देना, है ना, उसके लिए हम कन्विक्ट वर्ड यूज कर सकते हैं। और English में लिखे सेंटेंस। आपने ये लाइन कहीं बहुत बार सुनी होगी, सेंटेंस्ड टिल डेथ, यानी उसे जेल में रखा जाता है उसकी डेथ तक, है ना, मतलब उसे आजीवन जेल में रखा जाएगा जब तक उसकी डेथ नहीं हो जाती। तो सेंटेंस का भी सेम मतलब होता है अपराधी घोषित कर देना और उसे जेल में डाल देना। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसे यूज करेंगे। इसका सिनोनिम है फेलन। फेलन का भी सेम मतलब होता है अपराधी घोषित कर देना या फिर अपराधी होना, दोषी होना। जैसे आपने सुना होगा इसे दोषी करार दिया जाता है, है ना, तो आप इसे English में फेलन भी बोल सकते हैं।
ठीक है, समझ आया? चलिए बढ़ते हैं एंटोनिम की तरफ। एंटोनिम है एक्विट। एक्विट का मतलब होता है बरी कर देना या फिर आप बोल सकते हो रिहाई कर देना। उसके लिए हम एक्विट वर्ड यूज करेंगे। सेंटेंस क्या बोल रहा है? सेंटेंस बोल रहा है the thieves were convicted of the robbery. Thieves को कन्विक्ट किया गया, यानी क्या किया गया? चोर को जेल में बंद कर दिया गया या फिर अपराधी घोषित कर दिया गया क्योंकि उन्होंने रॉबरी की थी, क्योंकि उन्होंने चोरी की थी। तो रॉबरी का मतलब होता है चोरी करना और थीफ को हम चोर बोलते हैं, ठीक है। और कन्विक्टेड का क्या मतलब होता है? कन्विक्टेड का मतलब होता है अपराधी घोषित कर देना, दोषी पाना, ठीक है, समझ आया? चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नेक्स्ट वर्ड है यूनिवर्सल। यूनिवर्सल एडजेक्टिव की तरह यूज किया जाता है, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं सर्वव्यापक, है ना। हिंदी में क्या बोलेंगे? सर्वव्यापक बोलेंगे और अंग्रेजी में जनरल बोलेंगे। सर्वव्यापक का मतलब होता है जो हर जगह होता है, जो हर जगह मौजूद होता है, है ना, जो हर जगह पाया जाता है, उसके लिए हम यूनिवर्सल वर्ड यूज करेंगे, ठीक है। इसका सिनोनिम देखते हैं। इसका सिनोनिम है यूबिक्शियस। यूबिक्शियस का भी सेम मतलब होता है हर जगह होना, हर हालात में होना, उसके लिए हम यूबिक्शियस वर्ड भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसका एंटोनिम है पर्टिकुलर। पर्टिकुलर का मतलब होता है विशेष होना, एकदम यही बात होना, जैसे हम बोलते हैं ना इस पर्टिकुलर टॉपिक पे मैं डिस्कस करना चाहती हूँ, यानी इस विशेष टॉपिक पे मैं डिस्कस करना चाहती हूँ, इस विशेष बात पे मैं बात करना चाहती हूँ, बाकी सारे बात छोड़ दो, मुझे इसी टॉपिक पे बात करना है, है ना। तो उसके लिए हम पर्टिकुलर वर्ड यूज करेंगे, ठीक है। एम्फेसाइज करके बोलना मुझे इसी बात पे बात करनी है, इसी टॉपिक पे बात करनी है, ठीक है, समझ आया? सेंटेंस देखते हैं। सेंटेंस क्या बोल रहा है? The view of stars is universal and it can be seen from any part of the world. Star जो है वो यूनिवर्सल है, है ना, वो हर जगह से हम उसे देख सकते हैं, है ना। आप इंडिया के किसी भी कोने में चले जाइए, इंडिया के कोई भी कोने में चले जाइए, आप स्टार को देख सकते हैं, है ना। इंडिया के आप कोई भी देश में चले जाइए, यूएसए में चले जाइए, यूरोप में चले जाइए, आपको स्टार हर जगह से दिखेगा। तो स्टार क्या है? स्टार यूनिवर्सल है, सर्वव्यापक है, उसे हम हर जगह से देख सकते हैं, वो हर जगह पाया जाता है, है ना, हर जगह से हम उसे क्या कर सकते हैं? देख सकते हैं। तो उसके लिए हम यूनिवर्सल वर्ड यूज करेंगे, जिसको हम हर जगह से देख सकते हैं या फिर जो चीज हर जगह पाई जाती है, ठीक है, समझ आया? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा ये लास्ट वर्ड है जो कि है न्यूमरस। न्यूमरस एडजेक्टिव की तरह यूज किया जाता है। किस तरीके से यूज करेंगे? एडजेक्टिव की तरह यूज करेंगे, जिसका मतलब होता है अनेक होना। क्या मतलब होता है? अनेक होना, बहुत सारा होना, एक से ज्यादा होना। उसके लिए हम न्यूमरस वर्ड यूज कर सकते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है? मैनी। मैनी क्या होता है? बहुत सारा होना, एक नहीं होना, बहुत सारा होना, अनेक होना, ठीक है। उसके लिए हम न्यूमरस वर्ड भी यूज कर सकते हैं। इसका सिनोनिम है काउंटलेस। काउंटलेस क्या होता है? अनगिनत, जिसको गिना नहीं जा सकता, जिस चीज को काउंट नहीं किया जा सकता, है ना। ऐसे एक दो तीन करके हम जिस चीज को काउंट नहीं कर सकते, जिसको हम गिन नहीं सकते, उसके लिए हम काउंटलेस वर्ड यूज करेंगे, या फिर आप अनकाउंटेबल भी बोल सकते हो, ठीक है, समझ आया?
इसका एंटोनिम है फ्यू। फ्यू का मतलब होता है कुछ, है ना, कुछ कुछ जो चीजें रहती है उसे हम गिन सकते हैं ना, उसे हम काउंटेबल भी बोलते हैं ना। फ्यू मतलब होता है कुछ और काउंटेबल मतलब भी होता है जिस चीज को हम गिन सकते हैं, जिस चीज को गिना जा सकता है, जो चीज अनगिनत नहीं है, जो चीज अनेक नहीं है, ठीक है, उसके लिए हम फ्यू वर्ड भी यूज कर सकते हैं और काउंटेबल भी बोल सकते हो। समझ आया? सेंटेंस क्या बोलते हैं? सेंटेंस पढ़ते हैं। After being given numerous warning for disrupting class, क्या लिखा है? After being given numerous warning for disrupting class, Thomas was finally sent to principal's office. Thomas करके कोई लड़का है, उसे अनेकों बार यानी न्यूमरस टाइम्स वार्निंग दी गई कि हल्ला मत करो, क्लास में डिसरप्शन मत फैलाओ, लेकिन वो नहीं माना, तो उसे क्या कर दिया गया? प्रिंसिपल के ऑफिस में बैठा दिया गया। अब जाओ तुम प्रिंसिपल ऑफिस के सामने बैठ जाओ, है ना। तो न्यूमरस टाइम्स उसे वार्निंग दी गई, अनेकों बार उसे वार्निंग दी गई कि मत करो हल्ला, मत करो हल्ला, पर उसने किया। तो अब उसे क्या कर रहे हैं? और अब उसे प्रिंसिपल ऑफिस के सामने बैठा दे रहे हैं, है ना। तो इस तरीके से आप न्यूमरस को सेंटेंस में यूज करेंगे। क्लियर हुआ? न्यूमरस का मतलब अनेक होना, एक से ज्यादा होना, ठीक है, समझ आया? चलिए, तो ये थी आज की हमारी पूरी 10 इंपॉर्टेंट वोकैबुलरीज। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। And if you like this video then do like, share and subscribe to Advait Education. And yes दोस्तों, हमारे कम्युनिटी पोस्ट पे भी जरूर लाइक करें, कमेंट करें। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।